Hello everyone, this is me Ayushi and I welcome you to scoreshala. आज के इस वीडियो में हम class 11th का एक और टॉपिक यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है Central Problems Of An Economy. Well, पिछले वीडियो में हमने कुछ प्रॉब्लम्स को डिस्कस किया था जो कि हमारी इकोनॉमी अक्सर फेस करती है, ठीक है। अब उसी को ध्यान में रखते हुए ये एक और वीडियो है जिसके अंदर हम उन प्रॉब्लम्स को थोड़ा सा और डिटेल में बात करेंगे। ओके, सो जब हमने लास्ट वीडियो देखा था तो उसके अंदर हमने तीन तरीके की प्रॉब्लम्स थी जिनको हमने एड्रेस किया था। सबसे पहली चीज थी कि व्हाट टू प्रोड्यूस, क्या प्रोड्यूस करें, ठीक है, क्योंकि हमारे पास में क्या चीज है, रिसोर्सेज जो है हमारे पास में वो बहुत ही लिमिटेड है और उन लिमिटेड रिसोर्सेज को यूज करके हम ऐसा क्या प्रोड्यूस करें, मतलब हम किस जैसे अब ये चीज हमें पता है कि रिसोर्सेज के जो यूजेस होते हैं वो काफी अल्टरनेटिव होते हैं, राइट। अब उन अल्टरनेटिव यूजेस में से हमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और प्रायोरिटी पे कौन से यूज को रखना है और किसके लिए प्रोड्यूस करना है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है। और यहीं पे ये क्वेश्चन अराइज होता है दैट व्हाट टू प्रोड्यूस, क्या प्रोड्यूस करना है। फिर आता है हाउ टू प्रोड्यूस। अब देखो, हाउ टू प्रोड्यूस वाला जो ये क्वेश्चन है ये इसलिए है क्योंकि हमारे पास में जब हम कोई भी प्रोडक्शन करते हैं तो हमारे पास में कुछ टेक्निक्स होती हैं, राइट। कौन सी टेक्निक्स को हमें यूज करना है जिससे कि हमारी जो स्किल्स हैं वो पूरी तरीके से यूटिलाइज हों, राइट। स्किल्स के अलावा हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो पूरी तरीके से यूटिलाइज हों। तो जब हम प्रोडक्शन कर रहे हैं तो वो किस बेसिस पे होना चाहिए, ऐसा कौन सा टेक्निक हमें यूज करनी चाहिए जिससे कि जो प्रोडक्शन है वो प्रॉपर हो और रिसोर्सेज का जो वेस्ट है वो भी नेग्लिजिबल हो, ठीक है। थर्ड जो क्वेश्चन है it is for whom to produce. अब हमें पता है हमारी इकोनॉमी के अंदर बहुत से ऐसे सेक्टर्स हैं, राइट, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। उसके बाद में अगर हम दूसरे पर्सपेक्टिव पे देखें तो यहाँ पे रिच लोग हैं, पुअर लोग हैं। उसके बाद में अगर हम और भी पर्सपेक्टिव से देखें तो हमारी इकोनॉमी में बहुत से तरीके के यहाँ पे सेक्टर्स के साथ ही बहुत ही तरीके के लोग भी हमारी इकोनॉमी में देखने को मिलते हैं, राइट। अब जो प्रोडक्शन है वो किन के लिए करना है, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है, है ना। तो ये क्वेश्चन भी, मतलब ये जो प्रॉब्लम है इसको भी हम यहीं पे कंसिडर करते हैं। अब इन तीनों क्वेश्चंस को हम एक एक करके समझेंगे डिटेल में। ऑलराइट, लास्ट वीडियो में हमने इन्हीं क्वेश्चंस के बारे में देखा था, लेकिन उसमें क्या था कि अपन ने इंट्रोडक्शन पोर्शन ही आ, उसका अपन ने देखा था, ठीक है। अभी इस वीडियो में हम इन तीनों ही क्वेश्चंस को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने वाले हैं। Okay, now following is a brief description of these problem. अब यहाँ पे इन तीनों प्रॉब्लम को एक एक करके हम समझते हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम है हमारी यहाँ पे व्हाट टू प्रोड्यूस, हमें क्या प्रोड्यूस करना है। Now this problem has two dimensions. अब इस प्रॉब्लम के दो डायमेंशन है। सबसे पहला what to produce and how much to produce.
कि भाई क्या प्रोड्यूस करें और कितना प्रोड्यूस करें। भाई जितनी डिमांड होगी उतना ही प्रोड्यूस करेंगे, क्योंकि अगर डिमांड से ज्यादा हमने प्रोडक्शन कर लिया तो वो वेस्ट है प्रोड्यूसर के लिए। अगर डिमांड से कम हमने प्रोडक्शन कर लिया, है ना, डिमांड से कम अगर हमारी सप्लाई है, कम अगर प्रोडक्शन है, तो जो, जो डिमांड है वो पूरी फुलफिल नहीं हो पाएगी इकोनॉमी के अंदर, राइट। और कहीं ना कहीं बढ़ते बढ़ते एक्सेस डिमांड की सिचुएशन जो है वो बढ़ते बढ़ते इन्फ्लेशन की तरफ कब आ जाएगी हमें पता ही नहीं चलेगा इकोनॉमी के अंदर, है ना। तो इसीलिए क्या प्रोड्यूस करना और कितना प्रोड्यूस करना, ये एक मेजर क्वेश्चन है। Now the first and the foremost problem of every economy is what what goods and services should be produced so as to satisfy the maximum wants of the people. ठीक है, तो इकोनॉमी का सबसे पहला क्वेश्चन ये होता है कि ऐसे कौन से गुड्स और सर्विसेज हम प्रोड्यूस करें जिससे कि इकोनॉमी को ज्यादा से ज्यादा सेटिस्फैक्शन मिले। ठीक है, This problem arises due to the fact that means are scarce in relation to their wants. अब ये जो क्वेश्चन है ये अराइज कैसे हुआ, क्योंकि हमें पता है कि हमारे जो भी रिसोर्सेज है वो क्या है, कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा स्केयर हैं, बहुत ज़्यादा कम है। ठीक है, और जहाँ पे किसी भी चीज़ की कमी होती है वहाँ पे आपके लिए दिक्कतें बढ़ जाती हैं, है ना। तो क्योंकि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे हमारी जो वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है और वहीं जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो बहुत ही ज़्यादा स्केयर हैं। तो यहाँ पे जो चॉइस आपको बनानी होगी कि भाई इन रिसोर्सेज को कौन सी वांट के लिए हम यूज़ करें जहाँ जहाँ से हमारी जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो मैक्सिमम, मतलब मैक्सिमम हो। तो ये एक क्वेश्चन यहाँ पे डेवलप हो जाता है। ठीक है, सो ये आप इसका इंट्रोडक्शन है। Now each economy has therefore to make a choice as it to which wants it should satisfy and which one it should forgo. तो अब होता क्या है कि हर इकोनॉमी को एक चॉइस यहाँ पे डेवलप करनी पड़ती है कि कौन सी ऐसी ज़रूरतें हैं जिसे पूरी करनी चाहिए और कौन सी ऐसी ज़रूरतें हैं जिन्हें हमें फॉरगो कर देना चाहिए। It involves two fold decision. अब यहाँ पे दो डिसीजंस के ऊपर हम बात करते हैं। सबसे पहला, the economy has to decide what goods and services are to be produced. सबसे पहले तो यही कि इकोनॉमी को सबसे पहले ये डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन से गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करनी है। फॉर इंस्टेंस, जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पे समझाया जा रहा है, which of the consumer goods like sugar, cloth, wheat, ghee, etc. are to be produced and which of the capital goods like machines, tractor, etc. are to be produced. ठीक है, तो जब हम बात करते हैं दो तरीके के गुड्स होते हैं, एक होते हैं कंज्यूमर गुड्स और एक होते हैं कैपिटल गुड्स। ठीक है, तो अब यहाँ पे ये डिसाइड किया जाएगा कि अगर हम कंज्यूमर गुड को प्रोड्यूस, मतलब कंज्यूमर गुड का प्रोडक्शन करने के बारे में अगर हम सोच रहे हैं तो इसके अंदर कौन कौन से गुड्स हमें इन्वॉल्व करने चाहिए। अगर हम कैपिटल गुड्स को प्रोड्यूस करने के बारे में सोच रहे हैं तो इसके अंदर हम कौन कौन से गुड्स को शामिल करें। ठीक है, सो यहाँ पे यही एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाया गया है, which of the consumer goods like sugar, cloth, wheat, ghee etcetera are to be produced. अब इन सभी को अपन प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, जितने भी कंज्यूमर गुड आपको यहाँ पे दिख रहे हैं इन सभी को अपन प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, इनमें से अपन को कुछ निकालने पड़ेंगे, है ना, और कुछ अपन को फॉर प्रोडक्शन रखने पड़ेंगे। और फिर आती है बात कैपिटल गुड्स की। तो कैपिटल गुड्स के अंदर भी बहुत से गुड्स होते हैं, जैसे मशीन्स हैं, ट्रैक्टर्स हैं, ठीक है। अब इसके अंदर भी अपन को डिसाइड करना पड़ेगा कि भाई अपन को कौन सा कैपिटल गुड प्रोड्यूस करना है। Similarly, choice is also to be made between the production of wartime goods like rifles, guns, tanks, peacetime goods like bread or butter. So यहाँ पे क्या होता है कि हमारे जो चॉइसेस uh, हमें यहाँ पे मतलब प्रोडक्शन की चॉइसेस हमारे सामने वहाँ पे भी देखी जाती है, जैसे कि uh, वो क्या कहते हैं वॉर टाइम है, ठीक है, युद्ध का जो समय है, तो उस टाइम पे हमें कौन से गुड्स की सबसे ज्यादा जरूरत पड़ेगी, है ना। तो जैसे अगर वॉर का टाइम है तो सबसे ज्यादा हमें किन चीजों की जरूरत पड़ेगी, वहां पे हो सकता है कि खाने की जो नीड है वो कम हो, लेकिन उस पॉइंट पे हमें सबसे ज्यादा जरूरत किसकी पड़ेगी, राइफल की पड़ेगी, गन्स की पड़ेगी, टैंक्स की पड़ेगी, है ना। और वही जब वॉर का टाइम नहीं है, पीस टाइम है, शांति का टाइम है, तो यहाँ पे जैसे ब्रेड और बटर की जरूरत ज्यादा होगी, ठीक है। तो जिस पॉइंट पे जिस भी गुड्स की या जिस भी सर्विसेज की जरूरत ज्यादा होती है, अपन को रिसोर्सेज उसमें एफिशिएंटली यूज करने पड़ते हैं, राइट। अगर युद्ध का समय चल रहा है और वहां पे हम इन सभी चीजों को छोड़ करके कुछ और ही प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो क्या ये हमारी इकोनॉमी के लिए फायदेमंद होगा? तो ये बिल्कुल फायदेमंद नहीं होगा, है ना। तो अगर युद्ध का दौर चल रहा है तो हमें युद्ध को दिमाग में रखते हुए, वॉर को दिमाग में रखते हुए हमारा जो प्रोडक्शन है हमें उसी अकॉर्डिंग करना पड़ेगा। दूसरी जगह भले ही हम एक बार को फॉरगो कर दें, लेकिन हम यहाँ पे फॉरगो नहीं कर सकते हैं, right. When an economy has taken a decision as to what goods or services are to be produced, अब यहाँ पे दूसरा डिसीजन आता है कि जब इकोनॉमी ये डिसीजन ले चुकी होती है कि भाई हाँ कौन से गुड्स हमें प्रोड्यूस करने हैं, ठीक है, then it has to decide about its quantity. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जनरेट होता है कि हम ये तो डिसाइड कर चुके कि हमें कौन से गुड्स यहाँ पे प्रोड्यूस करने हैं, लेकिन अभी तक हमने ये डिसाइड नहीं किया कि हमें कितनी क्वांटिटी में ये गुड्स प्रोड्यूस करने हैं, right. How much of the consumer goods and how much of the capital goods are to be produced. कितने ऐसे कंज्यूमर गुड्स हैं जो हमें प्रोड्यूस करने चाहिए और कितने ऐसे कैपिटल गुड्स हैं जो हमें प्रोड्यूस करने चाहिए। फॉर इंस्टेंस, जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पे वापस से समझाया गया है, if an economy decide to produce more of cloth and wheat within a given period and the limited means, then it will have to produce less of machines. जैसे कि अगर एक इकोनॉमी ये चीज़ डिसाइड कर ले कि भाई हम ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूमर गुड प्रोड्यूस करेंगे, यानी कि जो वीट है, शुगर है, क्लॉथ है, हम इनका प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, तो हमें रिसोर्सेज अब यहाँ पे लगाने पड़ेंगे, राइट। हमें जो हमारे पास में जो लिमिटेड रिसोर्सेज है वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ पे आ, मतलब कहाँ पे लगाने पड़ेंगे, कंज्यूमर गुड्स में। अब यहाँ पे जब कंज्यूमर गुड्स में रिसोर्सेज का ज़्यादा पार्टिसिपेशन है तो दिखती सी बात है कैपिटल गुड्स में यहाँ पे कम हो जाएगा पार्टिसिपेशन हमारे रिसोर्सेज का। तो जब प्रोडक्शन वीट का, क्लॉथ का, राइस का, शुगर का, इनका बढ़ रहा है तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि हमारा जो कैपिटल गुड्स हैं, जो मशीन्स हैं, ट्रैक्टर्स हैं, इस इनका प्रोडक्शन अपने आप से कम हो जाएगा, है ना, क्योंकि हमारे पास में जो रिसोर्सेज है वो है लिमिटेड। अब इन लिमिटेड रिसोर्सेज को हम एक ही तरफ प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हम एक ही तरफ ज्यादा लगा सकते हैं, दोनों तरफ हम नहीं लगा सकते, ठीक है। तो अगर इस तरह इस तरफ का अगर प्रोडक्शन बढ़ाना है तो इस तरफ का ऑटोमेटिकली कम होगा, राइट। सो अब यही चीज है, दो डिसीजन हमें लेने पड़ते हैं। सबसे पहले इकोनॉमी में ऐसे कौन से गुड्स एंड सर्विसेज हैं जो कि प्रोड्यूस होने चाहिए, वो हमें पता लग गया कि भाई समय के अकॉर्डिंग हमें ये पता लगाना चाहिए कि भाई आ, कौन से जो गुड्स हैं वो हमें प्रोड्यूस करने हैं, ठीक है। उसके बाद में जब हम ये डिसाइड कर चुके हैं कि हमें कौन से गुड्स प्रोड्यूस करने हैं, उसके बाद में क्वेश्चन आता है कि भाई कितने गुड्स हमें प्रोड्यूस करने हैं, मतलब क्वांटिटी के बेसिस पे क्वेश्चन आता है कि ठीक है हम ये चीज़ डिसाइड कर चुके हैं कि हमें ये वाले गुड्स ज़्यादा प्रोड्यूस करने हैं, लेकिन now the question is that how much to produce, है ना, कितना प्रोडक्शन करना है। तो उसका भी अपन ने यहाँ पे जो है आंसर वो देख लिया है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, जो हम सेंट्रल प्रॉब्लम पढ़ रहे हैं। पहली जो प्रॉब्लम है व्हाट टू प्रोड्यूस, इसको हमने कवर कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास में हाउ टू प्रोड्यूस, कैसे प्रोड्यूस करें। Now the second main problem of an economy is how to produce goods और how to organise production. जो सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इकोनॉमी का वो ये है कि कैसे प्रोड्यूस करें, है ना, कैसे ऑर्गेनाइज करें इस प्रोडक्शन को। So this problem is concerned with the choice of technique of production. अब यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये किस बेसिस पे है, ये टेक्निक के बेसिस पे है, ठीक है, कि ऐसी कौन सी टेक्निक का हम यूज करें जिससे कि हम प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे। Alright, now technique of production. For example, production of cloth is possible either by handlooms और बाय मॉडर्न मशीन्स। तो अगर हम प्रोडक्शन uh, सोच के चले क्लोथ्स का, तो ये जो क्लोथ्स हैं ये इनका प्रोडक्शन कहाँ पे पॉसिबल है, या तो हैंडलूम्स पे पॉसिबल है या फिर मॉडर्न मशीन्स के थ्रू पॉसिबल है, है ना। This problem is concerned with the efficient use of resources. अब यहाँ पे ये प्रॉब्लम है कि भाई अपन को जो रिसोर्सेज है उन्हें एफिशिएंटली यूज करना है। It implies more production at less cost. और रिसोर्सेज को एफिशिएंटली यूज करने का मतलब क्या है कि हमें प्रोडक्शन को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाना है और हमारी जो कॉस्ट है, है ना, उसको हमें कम करना है। प्रोडक्शन को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाने का मतलब है कि हमारा जो आउटपुट लास्ट में निकल के आएगा वो हमारा ज्यादा होना चाहिए। किससे? कॉस्ट से। कॉस्ट क्या होती है? जो प्रोडक्शन के दौरान हम जो भी एक्सपेंडिचर करते हैं that is known as cost, right. अब यहाँ पे uh, जो हमारी कॉस्ट है वो तो होनी चाहिए कम और हमारी जो आउटपुट है वो होना चाहिए यहाँ पे ज्यादा। Broadly there are two techniques of production. So जब हम बात करते हैं प्रोडक्शन के बारे में तो दो टेक्निक्स होती है प्रोडक्शन की, एक होती है लेबर इंटेंसिव और दूसरी होती है कैपिटल इंटेंसिव, ठीक है।
जब हम बात करते हैं लेबर इंटेंसिव की, तो उसके अंदर हम ज्यादा से ज्यादा आउटपुट के लिए लेबर को ज्यादा से ज्यादा एम्प्लॉय करते हैं, लेबर को ज्यादा से ज्यादा एफिशिएंटली यूज करते हैं, ठीक है। और वहीं जब हम बात करते हैं कैपिटल इंटेंसिव की, तो उसके अंदर हम मशीन्स का ज्यादा यूज करते हैं, ठीक है, कंपेरेटिव टू लेबर, ठीक है। अब यहाँ पे दो तरीके की टेक्निक्स हो गई, ठीक है। सबसे पहली कैपिटल इंटेंसिव एंड द दूसरी वन इज लेबर इंटेंसिव, ठीक है। इनको हम समझते हैं। तो पहली है labour intensive technique. Under this technique labour is used more than capital. अगर लेबर इंटेंसिव टेक्निक है तो यहाँ पे कैपिटल यानी कि जो मशीन्स है उनका कम से कम यूज होगा। ज्यादा से ज्यादा यूज किसका होगा यहाँ पे, लेबर को यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा यूज लिया जाएगा। नाउ कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक, अब वही जो कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक होती है तो इसके अंदर क्या है, capital is used more than the labour. यहाँ पे जो कैपिटल है वो लेबर से ज्यादा यूज किया जाता है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे लेबर से ज्यादा मशीन्स वगैरह का यूज किया जाता है। An economy must decide as to which technique is to be used in the given industry so that productivity is raised and the cost is lowered. अब किसी भी इंडस्ट्री को, है ना, इकोनॉमी के अंदर किसी भी इंडस्ट्री को ये चीज डिसाइड करनी चाहिए कि भाई ऐसी कौन सी टेक्निक वो यूज करें जिससे कि उनका जो कॉस्ट है वो तो आए कम और उनका जो प्रोडक्शन है वो आए ज्यादा, ठीक है। इसी थॉट को ध्यान में रखते हुए इंडस्ट्रीज क्या करती है, अपना डिसीजन लेती है कि भाई हम लेबर इंटेंसिव टेक्निक ज्यादा यूज करेंगे या फिर हम कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक ज्यादा यूज करेंगे, ठीक है। नाउ अब ये दो प्रॉब्लम आई होप आपको समझ में आ गई होगी। जो थर्ड प्रॉब्लम है हमारी, that is for whom to produce. अब प्रोडक्शन कितना करना है, क्या प्रोडक्शन करना है, ये हमें समझ में आ गया, कौन सी टेक्निक से करना है, मतलब किस तरीके से करना है, ये हमें समझ में आ गया। अब जो थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास में वो ये है कि भाई प्रोडक्शन के बारे में हम बात कर रहे हैं, लेकिन ये जो प्रोडक्शन है अभी किसके लिए, सोसाइटी के किस सेक्टर के लिए हमें ये प्रोडक्शन करना है। So owing to limited resources, limited resources हैं ये हमें पता है, an economy can not produce goods for all sections of the society to the extent desired. हमारे पास में जो रिसोर्सेज है वो बहुत ही ज्यादा लिमिटेड है, ठीक है। अब इस चीज को ध्यान में रखते हुए जो इकोनॉमी है वो जितनी वांट है सोसाइटी में, जितनी जरूरत है, वो पूरी जरूरत को पूरा नहीं कर सकती है इकोनॉमी। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि इकोनॉमी के पास में पूरा करने के लिए, इन जरूरतों को पूरा करने के लिए रिसोर्सेज पूरे नहीं है, राइट। तो सोसाइटी के अंदर एक, जो हमारी इकोनॉमी है उसके अंदर जितने भी सेक्शंस हैं उनकी सभी की वांट्स यहाँ पे पूरी नहीं हो सकती है। Broadly every economy has two sections of the society. So broadly हम क्या समझते हैं कि हर इकोनॉमी में सोसाइटी के दो सेक्शन हैं, ठीक है। सबसे पहला है रिच और दूसरे नंबर पे है पुअर।
Okay, now social justice is promoted if more goods are produced for the poor. अगर हम बात करें सोशल जस्टिस की, तो वो कब अचीव होता है? जब ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट किसको दिया जाता है? पुअर पीपल को दिया जाता है। तब तो हम कह सकते हैं कि हाँ भाई, हमारी जो सोसाइटी है ये कहीं ना कहीं इन लोगों के लिए भी मतलब कुछ काम कर रही है, इन लोगों को भी सोसाइटी बेनिफिट प्रोवाइड करवा रही है। तो अगर सोशल जस्टिस की बात करें तो ये कब अचीव होता है? जब जो गुड्स हैं वो किसके लिए प्रोड्यूस किए जाते हैं? पुअर के लिए प्रोड्यूस किए जाते हैं। It would reduce inequality और प्रमोट इक्वालिटी। ये कहीं ना कहीं इनइक्वालिटी को कम करता है और इक्वालिटी को बढ़ाता है। इनइक्वालिटी, ठीक है, एक तरफ इनइक्वालिटी होती है और एक तरफ इक्वालिटी होती है। तो अगर प्रोडक्शन गरीबों के लिए होगा तो इससे दिखती सी बात है इनइक्वालिटी बिल्कुल बिल्कुल खत्म हो जाएगी और कहीं ना कहीं सोसाइटी के अंदर इक्वालिटी देखने को मिलेगी। But there is a hidden cost of doing it. लेकिन एक छुपी हुई कॉस्ट है ये करने के लिए, ये करने के लिए एक छुपी हुई कॉस्ट है। By producing goods for the poor, the profits of producers would remain low. अब यहाँ पे क्या होता है कि अगर गरीबों के लिए प्रोडक्शन किया जाएगा तो यहाँ पे जो कॉस्ट प्रॉफिट है, सॉरी, अगर गरीबों के लिए प्रोडक्शन किया जाएगा तो यहाँ पे जो प्रॉफिट है प्रोड्यूसर्स का वो बहुत ज्यादा लो होगा, है ना। Low profit would mean low investment. अगर प्रॉफिट लो रहेगा तो दोबारा से जो इन्वेस्टमेंट है वो भी लो होगा, ठीक है, इम्प्लाइंग लो जीडीपी ग्रोथ, जिसका परिणाम क्या होगा कॉन्सिक्वेंटली कि जो हमारी जीडीपी ग्रोथ है उसमें भी लो मतलब डलनेस देखने को मिलेगी, right. The economy would remain backward for a long time to come. इससे क्या होगा, पूरी हमारी जो इकोनॉमी है ये पिछड़ी हुई रहेगी, ये लंबे समय तक। There, thus there is the problem of choice, social equality और जीडीपी ग्रोथ। तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम क्रिएट होती है वो ये होती है कि या तो आप सोशल जस्टिस के लिए प्रोडक्शन कर लो, है ना, या फिर जीडीपी के ग्रोथ के लिए प्रोडक्शन कर लो। अगर सोशल जस्टिस के थॉट को रख के आप अगर प्रोडक्शन कर रहे हो तो यहाँ पे प्रॉफिट कम होगा, प्रॉफिट कम होगा तो यानी कि आपका दोबारा से जो इन्वेस्टमेंट है वो कम होगा। इन्वेस्टमेंट कम होने से क्या होगा कि इकोनॉमी कहीं ना कहीं बैकवर्ड ही रहेगी और इस पॉइंट पे ग्रोथ आप बिल्कुल भी इमेजिन नहीं कर सकते हो, ठीक है। सो ओके, सो ये हो गया आपका third question, alright. So I hope कि आज के इस वीडियो में हमने जितने भी तरीके की यहाँ पे बातें करी हैं, यानी कि तीन प्रॉब्लम्स हमने यहाँ पे डिस्कस करी हैं, central problem of an economy, ये तीनों ही क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो कि हर इकोनॉमी के अंदर ये तीनों क्वेश्चंस अराइज होते ही होते हैं, ठीक है। अब इन क्वेश्चंस को किस तरीके से इकोनॉमी अपने ऊपर वर्क करती है, ठीक है, यही देखना होता है, राइट। सो आई होप कि आज का ये जो वीडियो है वो आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत ही इजी सा कॉन्सेप्ट था, बहुत ही, आप ये समझ लीजिए कि ऐसा, ऐसा सा कॉन्सेप्ट था कि अगर आप इसको अपने ऊपर लेके देखें, है ना, तो भी आप इसको ज्यादा अच्छे से रिलेट कर सकते हैं और इसको इजीली आप समझ सकते हैं। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, अपने क्लासमेट्स के साथ में भी आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। And do not forget to press the bell icon. Thank you so much.